एक शांत गाँव में, जो हरे भरे खेतों और मृदु पहाड़ियों से घिरा हुआ था, एक छोटा, साफ तालाब था जहाँ कई जानवर पानी पीने और खेलने आते थे। उनमें से एक छोटा मेंढक था जिसका नाम फ्रेडी था। फ्रेडी को उसका तालाब बहुत पसंद था, लेकिन वो अक्सर सोचता था कि इसके परे क्या है। वह एक जिज्ञासु और साहसी मेंढक था, हमेशा नई जगहों को खोजने के लिए उत्सुक। एक धूप वाली सुबह फ्रेडी ने फैसला किया कि अब समय आ गया है कि वो तालाब के परे की दुनिया को देखे। मैं जंगल के बड़े तालाब का पता लगाने जा रहा हूँ, उसने अपने दोस्तों से कहा। वे उसके लिए उत्साहित और चिंतित दोनों थे, क्योंकि उन्होंने बड़े तालाब और उसके कई निवासियों के बारे में कहानियाँ सुनी थीं। कूदते और छलांग लगाते हुए फ्रेडी अपने साहसिक कार्य पर निकल पड़ा। जैसे ही वह घास के मैदान और जंगल में कूदा, उसने ऊँचे पेड़ों, गाते हुए पक्षियों और रंग बिरंगे फूलों को देखा और उनकी प्रशंसा की। आखिरकार वो बड़े तालाब तक पहुँच गया। यह उसके छोटे तालाब की तुलना में बहुत विशाल था और सूरज की रोशनी में पानी चमक रहा था। फ्रेडी उत्साहित और थोड़ा नर्वस था। उसने एक गहरी सांस ली और पानी में कूद पड़ा। जैसे ही उसने चारों ओर तैरा, उसने कई नए जीवों से मुलाकात की। वहाँ हर आकार की मछलियाँ थीं, सुंदर हंस और खेलते हुए ऊदबिलाव। फ्रेडी ने अपना परिचय दिया और कई नए दोस्त बनाए। हालाँकि फ्रेडी ने यह भी देखा कि कुछ जीव उससे बहुत बड़े और तेज थे। एक दिन जब वह एक कुमुदिनी के पत्ते पर आराम कर रहा था, उसने देखा कि एक बड़ा बगुला पानी में चल रहा था, जो अपनी तीखी चोंच से मछलियाँ पकड़ रहा था। फ्रेडी को डर का एक झटका लगा। अगर बगुला मुझे पकड़ने की कोशिश करेगा तो क्या होगा? उसने सोचा। अपने डर को अपनी साहसिक यात्रा को बर्बाद न करने देने के लिए दृढ़ संकल्पित, फ्रेडी ने सावधान और समझदार बनने का फैसला किया। उसने बगुले को देखा और उसकी आदतों को समझा। उसने महसूस किया कि बगुला उथले पानी में शिकार करना पसंद करता था और गहरे क्षेत्रों से बचता था जहाँ वह आसानी से नहीं पहुँच सकता था। इस ज्ञान से सुसज्जित फ्रेडी ने खुद को अधिक आत्मविश्वासी महसूस किया। दिन बीतते गए और फ्रेडी की मुलाकात एक समझदार बूढ़ी कछुआ टिली से हुई। टिली ने बड़े तालाब के बारे में कहानियाँ साझा की और फ्रेडी को सुरक्षित रहने और अपने आसपास के बारे में जागरूक रहने के मूल्यवान पाठ सिखाए। याद रखना फ्रेडी, एक दिन टिली ने कहा, बहादुर होने का मतलब यह नहीं है कि तुम्हें कभी डर नहीं लगेगा। इसका मतलब है कि तुम अपने डर को समझते हो और उसे दूर करने के तरीके खोजते हो। एक दोपहर एक तूफान आया और बड़ा तालाब खुरदुरा और चंचल हो गया। फ्रेडी, जो अब एक मजबूत तैराक बन गया था, ने छोटे जीवों को सुरक्षित मार्ग दिखाने में मदद की। उसने टिली की सलाह को याद किया और किनारे के पास रहा, जहाँ वह सरकंडों और झाड़ियों के नीचे आश्रय पा सकता था।
तूफान गुजर जाने के बाद फ्रेडी ने जिस तरह से स्थिति संभाली, उस पर गर्व महसूस किया। उसे एहसास हुआ कि उसकी साहसिक यात्रा ने उसे न केवल उसके तालाब के परे की दुनिया के बारे में बल्कि उसकी अपनी ताकत और साहस के बारे में भी सिखाया है। जब फ्रेडी ने अपने छोटे तालाब में वापस लौटने का फैसला किया तो उसके नए दोस्त उसे अलविदा कहने के लिए इकट्ठा हुए। वापस आना और हमसे मिलना, फ्रेडी। उन्होंने कहा, तुम यहाँ हमेशा स्वागत हो। फ्रेडी अपने गांव लौटा, जहां उसके पुराने दोस्तों ने उसे उत्साह के साथ स्वागत किया। उसने अपनी साहसिक यात्रा की कहानियां और जो सबक उसने सीखे थे, उन्हें साझा किया। बड़ा तालाब अद्भुत है, उसने उन्हें बताया। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात जो मैंने सीखी वो ये है कि बहादुरी का मतलब निडर होना नहीं है। इसका मतलब है कि अपने डर का सामना करना और सही काम करना। फ्रेडी की यात्रा ने गांव के अन्य जानवरों को प्रेरित किया। उन्होंने महसूस किया कि दुनिया की खोज करना और नई चीजें सीखना उन्हें बढ़ने और समझदार बनने में मदद कर सकता है। फ्रेडी ने अपने दोस्तों की मदद करने और खोज जारी रखी, हमेशा अपनी साहसिक यात्रा के मूल्यवान पाठों को याद रखते हुए। और इस तरह फ्रेडी मेंढक की कहानी गांव में एक पसंदीदा कहानी बन गई, जो सभी को ये सिखाती है कि सच्ची बहादुरी अपने डर को समझने और उसे दूर करने से आती है, और दुनिया में कई अद्भुत चीजें खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रही हैं।